CDC यानी Center for Disease Control and Prevention का कहना है कि अगली महामारी bird flu से हो सकती है और ये सिर्फ समय की बात है। बता दें, America में ये Virus तेजी से गायों के झुंड में फैल रहा है। CDC का ये भी कहना है कि bird flu के मनुष्यों में प्रवेश करने पर COVID-19 की तुलना में मृत्यु दर काफी ज्यादा हो सकती है। जहां COVID-19 के लिए डेथ रेट 0.6% थी, वहीं bird flu के लिए डेथ रेट 25 से 50% के बीच होगी। बता दें, पिछले महीने America अधिकारियों ने bird flu virus से संक्रमित होने वाले तीसरे इंसान मामले की जानकारी दी थी। दुनिया भर में डॉक्टर अब तक bird flu strain H5N1 से 15 इंसानों के संक्रमित होने का पता लगा चुके हैं। ऐसे में बहुत जरूरी है जान लेना कि bird flu के लक्षण क्या हैं, कितना ये खतरनाक हो सकता है और कैसे इससे बचाव किया जा सकता है।
जिस पेशेंट को bird flu हम सस्पेक्ट कर रहे हैं कि हो सकता है, उस पेशेंट में हमें बुखार, नाक बंद या नाक बहना, सर दर्द, जोड़ों में दर्द, शरीर में दर्द, खांसी, गले का खराश, थकावट, ऐसे सिम्टम्स या ऐसे लक्षण हमें देखने को मिलते हैं। और bird flu का रिस्क किसको ज़्यादा है, तो जो bird flu का Virus है ये एक्चुअली एक वायरल डिसीज़ है। तो जो वो Virus है वो आता है जो ये चिड़िया में ज़्यादा पाई जाती है। तो जो भी इन्फेक्टेड बर्ड है उसका जो मल है या फीसीज है या उसका जो भी नोज या माउथ से जो भी सिक्रेशंस आ रहे हैं, मतलब जो भी मल मूत्र या थूक वगैरह, उसमें ये Virus कम से कम 10 दिन तक जीवित रहते हैं। और यही Virus अगर हमारे बॉडी तक चली एंटर करती है तब हमें ये इन्फेक्शन हो सकता है। तो bird flu का रिस्क ऐसे लोगों में ज़्यादा पाया जाता है जो कि ऐसे इन्फेक्टेड बर्ड्स के कंटेक्ट में आ सकता है, जैसे कि कोई पोल्ट्री फार्मर हो गया, यानी पशु या पक्षी पालक हो गया, या तो कोई बाजार में मांस मछली बेचने वाला, या जू में काम करने वाला इंसान, या तो ऐसे लोग जो मांसाहारी है और जो अंडा और चिकन का सेवन करते हैं और उसको अच्छी तरह से नहीं पका के खाते हैं, तो उनमें भी bird flu का रिस्क ज़्यादा रहता है और ऐसे लोगों से बाकी साधारण जनता तक ये bird flu फैल सकता है। अब बात करेंगे bird flu के इलाज के बारे में। तो bird flu का जो इलाज है वो बेसिकली एंटीवायरल्स होते हैं, क्योंकि एक वायरल डिसीज है ये। तो आपके डॉक्टर आपके लक्षण देख के आपको 48 घंटे, आपके लक्षण के 48 घंटे होने के बाद, आपके सिम्टम्स डेवलप होने के 48 आवर्स बाद आपको एंटीवायरल्स पे स्टार्ट कर सकते हैं, जैसे कि टेमीफ्लू, जिसका केमिकल कंपोजिशन है ओसेल्टामिविर या ज़ानामिविर एटसेट्रा, ऐसे एंटीवायरल्स पे आपको स्टार्ट कर सकते हैं। और बाकी आपके जो भी सिम्टम्स है या जो भी लक्षण है, जैसे कि बुखार के लिए आपको पैरासीटामोल, शरीर दर्द के लिए, नाक बहने के लिए, नाक बंद होने के लिए, उसके लिए भी आपके डॉक्टर आपके सिम्टम्स देख के आपको मेडिकेशंस पे या जो भी ट्रीटमेंट है उस पर स्टार्ट कर सकते हैं। और अगर जो भी पेशेंट है उसके लक्षण ज़्यादा गंभीर है तो हो सकता है पेशेंट को हॉस्पिटलाइज करने की भी ज़रूरत पड़े और उसको आईसीयू, कभी कभी ऐसा होता है कि बर्ड फ्लू ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है तो पेशेंट को आईसीयू की भी ज़रूरत पड़ सकती है। तो क्या खाने से बर्ड फ्लू फैलता है, अगर इस विषय में बात करें तो हाँ बिल्कुल, जैसे कि मैंने बताया कि अगर आप मांसाहारी है और अंडे का सेवन कर रहे हैं और जो कि एक इन्फेक्टेड बर्ड से आ रहा है, या तो आप वो चिकन खा रहे हैं जो कि एक इन्फेक्टेड था, तो चांसेस है कि अगर वो अच्छे से ना पकी हुई हो, अंडा कच्चा हो या चिकन अच्छे से अच्छी हाई तापमान में, हाई टेम्परेचर में ना कुक गई हो, तो उसमें वो वायरल पार्टिकल्स रह जाते हैं जिससे कि आपको बर्ड फ्लू हो सकता है। तो इसीलिए ये बहुत आवश्यक है कि अगर आप अंडा खा रहे हैं तो पूरी तरह से पकी हुई हो, हार्ड बॉइल्ड एग्स हो अगर आप बॉइल्ड एग्स खा रहे हैं तो, या तो अगर आप चिकन खा रहे हैं तो चिकन को कम से कम 165 डिग्री फ़ारेनहाइट, जो कि काफ़ी हाई टेम्परेचर है, उसमें पकाया गया चिकन हो, अच्छी तरह से पकी हुई चिकन हो, तभी आप उसका सेवन करें। नहीं तो खाने से भी बर्ड फ्लू एक पेशेंट को आप बर्ड फ्लू कंट्रैक्ट कर सकते हैं।
उम्मीद करते हैं हमारी ओर से दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। कमेंट करके जरूर बताएं और हेल्थ से जुड़ी इस तरह की और भी वीडियोस के लिए लाइक एंड सब्सक्राइब करें TheHealthSite.com।